तो यहाँ पर consolidate कमांड को समझने के लिए हमने यहाँ पर तीन टेबल बनाई हैं और तीनों में एक जैसा डेटा है। आप देख रहे हैं यहाँ पर छः नाम लिखे हुए हैं और छः नाम इस टेबल में भी हैं और यही छः नाम इस टेबल में भी हैं। अब इन तीनों को हमें एक जगह consolidate करना है, यानी पता करना है कि राम के कुल कितने अंक हैं। तो हम इसे कैसे consolidate करेंगे, इसका बहुत सिंपल सा फार्मूला है। आपको जाना होगा मेन्यू बार में, यहाँ पर डाटा में, यहाँ पर आपको डाटा टूल्स में consolidate का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। आप देखेंगे यहाँ पे सबसे ऊपर दिए गए हैं फंक्शंस, जिसमें सम है, काउंट है, एवरेज है, मैक्स है, मिनिमम है। आप जो भी फंक्शन इस्तेमाल करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर लीजिए। तो हम यहाँ पर सम करना चाहेंगे, हम चाहेंगे कि जो राम इन तीनों टेबल्स में है उसका एक जगह सम होकर आ जाए, तो यहाँ से सम को सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको देना होगा रेफरेंस। तो यहाँ पर तीन टेबल दी गई हैं और तीनों टेबलों को अलग-अलग आपको यहाँ पर रेफरेंस देना होगा। तो इसके बराबर में ये जो बटन है इसको क्लिक कर दीजिए, पहली टेबल को सेलेक्ट कीजिए, इसके बाद इस आइकन पर क्लिक कीजिए और यहाँ से इसको ऐड करा लीजिए। तो ये जो टेबल है ये रेफरेंस बतौर यहाँ पर ऐड हो गई है। इसके बाद आप दूसरी टेबल सेलेक्ट कीजिए बिना कहीं और क्लिक किए, तो ये दूसरी टेबल सेलेक्ट कर लीजिए और इसको भी यहाँ पर ऐड करा लीजिए। इसी तरह से तीसरी टेबल सेलेक्ट कीजिए और इसको भी यहाँ पर ऐड करा दीजिए। आप देखेंगे ये जो हमने तीनों टेबल सेलेक्ट की हैं इन सब का जो data consolidated होकर आएगा, जो सेल हमने यहाँ पर पहले लिया था सेलेक्ट करके वहाँ पर आएगा। तो ये भी ध्यान रख लीजिए आपको डेटा ले कहाँ जाना है, उस सेल को पहले से ही सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर एक चीज़ और दिखाई देगी, यूज़ टेबल इन। तो यहाँ पर दो ऑप्शन है, एक है टॉप रो और एक है लेफ्ट कॉलम। तो हम लेफ्ट कॉलम को यहाँ पर यूज़ करेंगे तो जिसमें ये जो सभी नाम हैं ये हमारे पास आ जाएंगे। तो इसको यहाँ से टिक लगा दीजिए और इसे ओके कर दीजिए। तो आप देखेंगे जो तीनों टेबल हैं वो consolidate होकर एक जगह आ गई हैं और जो राम था तीन जगह उनका टोटल होकर यहाँ पे आ गया है। इसी तरीके से सभी नामों का टोटल होकर यहाँ पे आ गया है। अब एक चीज़ और, अगर ये टेबल में एक ही टेबल में दो जगह नाम होते, यानी हम इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और इस टेबल को थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं। आप देखेंगे अब ये जो तीसरी टेबल है इसमें हर नाम डबल बार टाइप किया हुआ है, तो क्या ये consolidate हो पाएगा? तो एक बार करके देख लेते हैं। इसको अलग से यहाँ पर, तो हम यहाँ से इस टेबल को सिलेक्ट करते हैं, इसको ऐड कर लेते हैं, फिर इस टेबल को सिलेक्ट करते हैं, इसको भी ऐड कर लेते हैं और इस टेबल को भी सिलेक्ट कर लेते हैं और इसे भी ऐड करा लेते हैं और यहाँ से कर देते हैं ओके। तो आप देखेंगे ये जो तीनों टेबल हैं, चाहे इसमें नाम डबल हो या ट्रिपल हो, वो तीनों टेबल का जो डेटा है वो consolidate होकर नीचे आ गया है।
और इसके साथ ही अगर आप हमारे इसी तरह के कंप्यूटर कोर्सेज करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट PCSkill.in को ज़रूर विजिट करना। बहुत सारे कोर्सेज यहाँ पे दिए गए हैं विद ISO certified, Hindi में है, बहुत सरल भाषा में है, आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आने वाली हैं। या फिर अगर घर पे बिना इंटरनेट के देखना हो तो हमारी Pendrive Courses को ज़रूर ऑर्डर करना। और इसी तरह के वीडियोज़ अगर आपको और भी चाहिए तो इस चैनल को ज़रूर subscribe करना।